नमस्का दोस्तों, टेक्नोलिज स्मार्टफोन चैनल में आपका स्वागत है आज का वीडियो उन लोगों के लिए जो कम बजट में बेस्ट डिस्प्ले फोन लेना चाहते हैं वीडियो को पूरा देखना हो सकता है, इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प मिल सके चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहले नमबर पे हमने रखा है Micromax in Note 2, जो अभी रेसेंटली लांच हुआ है इसमें 6.43 इंच फुल एश्डी प्लस सुपर एमोलेड डिस्प्ले पंचोल के साथ दिया गया है इसमें 550 निट्स की पीक ब्राइडनेस और डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कोर्निंग गोरिला गलास तरी दिया गया है अब इसके कैमरे की बात करें तो इसके बैग में कौल्ट कैमरा सेटप दिया गया है 48 मेगा फिक्शल का प्राइमरी कैमरा, 5 मेगा फिक्शल का अल्टिया वाइल कैमरा, 2 मेगा फिक्शल का माइक्रो कैमरा और 2 मेगा फिक्शल का डिफ्ट कैमरा दिया गया है इस कैमरे से 4K Full HD वीडियो रिकार्ट कर सकते हैं वहीं सेलफी के लिए 16 मेगा फिक्सल का कैमरा दिया गया है अब इसके प्रोसेसर की बात करें तो इसमें मेडिया टेक हीलियो जी 95 प्रोसेसर दिया गया है जो एक गेमिंग फोन भी है यदि फोन गर्म होता है तो इसको ठंडा करने के लिए कूलिंग सिस्टम दिया गया है इसमें 172 सीम और 1 मिमोरी कार्ड लगा सकते हैं इसके साइड में फिंगरप्रिन्ट सेंसर दिया गया है इसका बैक पैनल गलास और फ्रेम प्लास्टिक का दिया गया है या Android 11 पर रन करता है इसमें 5000 mh बैल्टी के साथ 30 वार्ट फास्ट चार्जर दिया गया है अब इसकी प्राइस की बात करें तो या 4GV RAM और 64GV इंटेनर मीमोरी के साथ 12,499 रुपे का है टेकनोलजी स्मार्ट फोन चैनल को अगर सबस्क्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से टेकनोलजी स्मार्ट फोन चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वेल आइकन को अंकर दीजिए जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके अगला फोन है मोटरोला मोटो जी 31 इसमें 6.4 इंच फुल एशडी प्लस सुपर एमोलेट डिस्प्ले दिया गया है इसमें मैक्सिमम 700 निट्स की पीक ब्राइडनेस दिया गया है बैक पैनल के उपर मैट फिनिस दिया गया है इसके पीछें की तरफ फिंगर प्रिंट सेंसर दिया गया है अब इसके कैमरे की बात करें तो इसमें टिपल कैमरा सेट अप दिया गया है 50 मेगा फिक्सल का प्राइमरी कैमरा 8 मेगा फिक्सल का इल्टावाइड 2 मेगा फिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है सेलफी के लिए 13 मेगा फिक्सल का कैमरा दिया गया है अब इसके प्रोसेसर की बात करें तो इसमें मेंडिया टेक हीलियो जी 85 प्रोसेसर दिया गया है इस प्रोसेसर पर अच्छा खासा गेमिंग कर सकते हैं इसमें हाइवरिल सिम स्लाइल दिया गया है यानि की एक साथ दो सिम या एक सिम एक मिमोरिल कार लगा सकते हैं इसमें 5000 एमेज की बैल्टी दिया गया है जो 20 वार्ट फास्ट चार्जिंग के साथ आता है या 4GB RAM और 64GB इंटरनल मिमोरी के साथ 12999 रुपे का है अगला फोन है Infinix Note 11 इसमें 6.7 इंच फुल HD प्लस सुपर एमोलेट डिस्पले दिया गया है डिस्पले के प्रोटेक्शन के लिए कोर्निंग गुरिला गलास दिया गया है डिस्पले बहुत जबदस्त दिया गया है इसकी बाड़ी पाली कार्बोनेल्ट का बना हुआ है इसके साइड में फिंगर प्रिंट संसर दिया हुआ है अब इसके प्रोसेसर की बात करें तो इसमें में इंडिया टेक हिलियो जी 88 प्रोसेसर दिया गया है जिससे गेमिंग अब बहुत अच्छे से का सकते हैं कोई प्रोब्लम नहीं होगी या एंडराइड 11 पर रन करता है इसमें 50 मेगा फिक्सल प्लस 2 मेगा फिक्सल कैमरा के साथ AI का सपोर्ट दिया गया है सेल्फी के लिए 16 मेगा फिक्सल का कैमरा प्लस LED फ्लेस भी दिया गया है इसमें टिर्पल सिम स्लाट दिया गया है यानि की एक साथ दो सिम और एक मिमोरी लगा सकते हैं इसमें स्टीरियो स्पीकर भी दिया गया है इसमें 5000 एमेज की बैल्टी दिया गया है साथ में 33 वाल्ट का फास्ट चार्जर का सपूर्ट दिया गया है या फो जी वी रेम और 64 जी वी इंटरनर मीमोरी के साथ 11990 रुपे का है अभी हमने कम बज़र में सबसे अच्छा डिस्प्ले वाला फोन बताया है यदि आपका बज़र कम है और अच्छा डिस्प्ले फोन लेना चाते हैं तो आप ले सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आसा करता हूँ या वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा यदि टे टेकनालजी स्मार्टफोन चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए